बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि precision rectifiers और precision peak rectifiers किस तरह से डिज़ाइन किए जाते हैं और इनके सर्किट किस तरह से काम करते हैं और इन दोनों में क्या फ़र्क है और आउटपुट वेव फॉर्म किस तरह से जनरेट की जाती है। ये सब की सब चीज़ें आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से ताल्लुक़ रखने वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं ऑलमोस्ट सभी को मालूम होगा कि what are rectifiers. तो बेसिकली जब भी आपके पास कोई एसी सिग्नल होता है और आप उसको डीसी सिग्नल में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए आप जो सर्किट या कन्वर्टर यूज़ करते हैं उसको rectifier कहा जाता है। आज हम ये डिस्कस करेंगे कि precision rectifier and precision peak rectifiers क्या होते हैं। हमारी इस सीरीज़ की पिछली जितनी भी वीडियोस थी उसमें हमने एक बार डिस्कस की कि हम ओप एम्प्स को यूज़ करते हुए किस तरह से डिफरेंट एप्लीकेशंस या डिफरेंट सिस्टम्स डिज़ाइन कर सकते हैं। जैसा कि हमने ओप एम्प्स को यूज़ करते हुए एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर्स और digital to analogue converters design किए, इसी तरह हमने ओप एम्प्स को ही यूज़ करते हुए ज़ीरो क्रॉसिंग detectors और इसी तरह फंक्शन जनरेटर्स भी बनाए और इसी तरह हमने ओप एम्प्स को ही यूज़ करते हुए हमने इंटीग्रेटर्स, डिफरेंशिएटर्स और हमने एक्टिव फिल्टर्स भी ओप एम्प्स के थ्रू बनाए। तो आज हम ये डिस्कस करना चाहते हैं और ये सीखना चाहते हैं कि हम ओप एम्प्स को ही यूज़ करते हुए precision rectifiers and precision peak rectifiers किस तरह से बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Precision rectifier और सुपर diode, ये आपके पास जो स्क्रीन पे आपको सर्किट नज़र आ रहा है ये precision rectifier का बेसिक सर्किट है। जैसा कि इसके वर्ड precision से मतलब है कि ये जो आपके पास नॉर्मल या सिंपल rectifiers हैं उनसे अलग है। Precision का मतलब होता है एग्जैक्ट वैल्यू या एग्जैक्ट आउटपुट। तो जो आपके सिंपल rectifiers हैं उनसे ये ज़्यादा एक्यूरेट आउटपुट देगा। जो आपके पास सिंपल rectifiers हैं वो आप सिंपल एक diode और एक रेजिस्टर के थ्रू बना सकते हैं। वो precision उनमें क्यों नहीं होती? क्योंकि आपका जो diode है उसके अक्रॉस 0.7 या 0.3 वोल्ट ड्रॉप होते हैं। अगर आप सिलिकॉन का diode यूज़ कर रहे हैं तो diode के अक्रॉस 0.7 वोल्ट ड्रॉप होगा। अगर आप जर्मेनियम का diode यूज़ कर रहे हैं तो उसके अक्रॉस 0.3 वोल्ट ड्रॉप होगा। तो अगर तो आप पावर का कोई प्रोजेक्ट या उसकी कोई एप्लीकेशन डिज़ाइन कर रहे हैं तो उसमें तो आपका 0.7 वोल्ट इतना मैटर नहीं करता, क्योंकि 0.7 volt is almost nearly to zero. तो उस वक्त तो आप ये अफोर्ड कर सकते हैं कि आपका जो 0.7 वोल्ट ड्रॉप हो जाए या उसका लॉस हो जाए तो आपको इतना फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन अब अगर आप कोई स्मॉल सिग्नल एनालिसिस कर रहे हैं या कोई ऐसे ऐसी डिवाइस या ऐसी ऐसा सर्किट डिज़ाइन कर रहे हैं जहाँ पे आपको precision बहुत ज़्यादा चाहिए, तो उस वक्त आप 0.7 वोल्ट का लॉस अफोर्ड नहीं कर सकते। तो उस वक्त हम जो rectifier डिज़ाइन करते हैं उसको precision rectifiers या सुपर diode कहा जाता है। सुपर diode भी इसीलिए कहा जाता है क्योंकि जो rectifier में हम नॉर्मल diode यूज़ करते हैं उसमें जो वोल्टेज ड्रॉप होता है diode के क्रॉस वो 0.7 या 0.3 जर्मेनियम के केस में लॉस होता है। लेकिन जब हम सुपर diode इस कॉन्फ़िगरेशन में यूज़ करते हैं precision rectifiers में, तो diode जो है वो इनपुट वोल्टेज जब 0.7 से कम है उससे पहले ही diode जो है फॉरवर्ड कंडीशन में चला जाता है। हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा diode है वो बेसिकली ज़ीरो से बिल्कुल वैल्यू जैसे ही ज़्यादा होती है तो वो फॉरवर्ड कंडीशन में चला जाता है, मतलब हमारा diode जो है बेसिकली आइडियली बिहेव कर रहा होता है। तो ये कैसे हो सकता है, ये ओप एम्प्स को यूज़ करते हुए किस तरह से ये डिज़ाइन हो सकता है, ये आज हमने अभी डिस्कस करना है। तो अगर आप इस सर्किट को देखें तो ये सर्किट बेसिकली तीन कंपोनेंट्स को कंबाइन करके बना हुआ है, ओप एम्प, diode और आपके पास रेजिस्टर। रेजिस्टर के अक्रॉस हम आउटपुट ले रहे हैं और यह ये diode हमारी आउटपुट है, यहाँ पे इस पिन पे हम आउटपुट ले रहे हैं और जो नॉन इन्वर्टिंग इनपुट है वो हमारी एज अ इनपुट है और जो आउटपुट है उसको हमने नेगेटिव फीडबैक दिया हुआ है नॉन इन्वर्टिंग इनपुट के साथ। तो ये एज अ सुपर diode मतलब कि ज़ीरो वोल्ट पे ही फॉरवर्ड बाइस कैसे हो रहा है diode और हमारे पास जो आउटपुट है वो बहुत ज़्यादा एक्यूरेटली रेक्टिफाई होके आ रही है, वो अभी हमने देखना है। तो चले सपोज करते हैं कि हमारे पास सपोज करते हैं कि हमारे पास जो V1 voltage है वो नेगेटिव है। अगर हमारे पास V1 voltage negative होगी तो जो हमारा diode है वो रिवर्स कंडीशन में मतलब कि ओपन सर्किट बिहेव करेगा। वो क्यों? क्योंकि जब तक आपका diode है, diode का एनोड से कैथोड पोटेंशियल ज़्यादा नहीं होगा, एनोड का potential as compare to cathode ज़्यादा नहीं होगा, तब तक आपका diode रिवर्स कंडीशन में रहेगा। तो अगर यहाँ पे तो अगर आपका जो V1 है, अगर यहाँ पे नेगेटिव वोल्टेज है तो आपके जो एनोड है बेसिकली वहाँ पे नेगेटिव वोल्टेज आ रहा है, तो इस वजह से आपका जो diode है इस वक्त बेसिकली ओपन सर्किट बिहेव करेगा और आउटपुट ओपन सर्किट होने की वजह से ज़ीरो वोल्ट होगी। दूसरी बात ये कि आपका ये जो diode की वोल्टेज यहाँ पे जो भी आउटपुट वोल्टेज आ रहा है वो हमने नेगेटिव फीडबैक करके इन्वर्टिंग इनपुट को दे दिया है। इस वजह से जो भी आपकी आउटपुट आएगी बेसिकली वही आपकी दोबारा इन्वर्टिंग इनपुट पे आ जाएगी। तो अब सपोज करते हैं कि हमारे पास जो V1 voltage है वो ज़्यादा हो गया है। सपोज करते हैं हम V1 voltage जो है वो 0.1 वोल्ट है। तो जैसे ही वोल्टेज ज़ीरो से ज़्यादा होगा, मतलब 0.1 वोल्ट होगा, तो उस वक्त आपका जो diode है वो फॉरवर्ड बाइस्ड हो जाएगा। वो कैसे फॉरवर्ड बाइस हो जाएगा? क्योंकि आप सबको मालूम है कि जो ओप एम है उसका ओपन लूप गेन ज़्यादा होता है, हाई होता है। तो अगर हम सपोज भी कर लें कि आपका जो ओप एम है उसका ओपन लूप गेन 10 है, तो आपका इनपुट वोल्टेज 0.1 है, तो गेन ज़्यादा होने की वजह से जो आपका ये diode है ये फॉरवर्ड बाइस्ड हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ही 0.1 वोल्ट होंगे तो ये वाला जो ओप एम है अपने हाई गेन की वजह से आउटपुट को एम्पलीफाई कर देगा और आपका जो diode है वो बेसिकली फॉरवर्ड बायस कंडीशन में चला जाएगा। और फॉरवर्ड बायस कंडीशन में जाने की वजह से जो भी आपका इनपुट है वो आपके आउटपुट पे अपीयर होने लग जाएगा। जब आपका नेगेटिव वोल्टेज आएगा तो नेगेटिव वोल्टेज की वजह से जो diode है वो ओपन सर्किट बिहेव करेगा और ओपन सर्किट होने की वजह से आपका आउटपुट जो है वो ज़ीरो वोल्ट आएगा। तो इस तरह आप देख सकते हैं कि आप सिंपल rectifiers में आपका जब तक 0.7 वोल्ट इनपुट वोल्टेज 0.7 वोल्ट नहीं जाता था, सिलिकॉन के थ्रेशोल्ड वोल्टेज तक नहीं पहुंचता था, तो आपका जो diode है वो फॉरवर्ड कंडीशन में नहीं जाता था। लेकिन इस कंडीशन में जैसे ही वोल्टेज 0.1 भी हुआ तो इसके हाई गेन होने की वजह से जो आउटपुट वोल्टेज है वो ज़्यादा हो जाता है और ज़्यादा होने की वजह से diode जो है वो फॉरवर्ड बायस कंडीशन में चला जाता है और आपके पास जो इनपुट है वो आउटपुट पे अपीयर होने लग जाती है। इस तरह से हम precision rectifier half wave design कर सकते हैं। इसमें देखें, अगर आपके पास V1 जो है वो पॉजिटिव वोल्टेज, मतलब कि अगर V1 0.1 वोल्ट भी होगा तो आपका जो आउटपुट वोल्टेज है वो इनपुट वोल्टेज से ज़्यादा हो जाएगा इस ओप एम्प के हाई गेन की वजह से, और वो जो आउटपुट आपका आ रहा है वो बेसिकली आपको आउटपुट पे शो होने लग जाएगा। लेकिन अगर आपका जो इनपुट वोल्टेज है वो बहुत कम है, मतलब नेगेटिव वोल्टेज है, तो नेगेटिव वोल्टेज की वजह से आपका जो diode है वो ओपन सर्किट बिहेव करेगा और ओपन सर्किट बिहेव करने की वजह से आउटपुट जो है वो ज़ीरो वोल्ट मिलेगी। तो इस तरह आप precision half wave rectifier design कर सकते हैं। होपफुली कि आपको ये पता लग गया हो लग गया हो कि precision rectifier इसको क्यों कहा जाता है। Precision rectifier इसलिए कहा जाता है क्योंकि बजाय कि 0.7 वोल्ट पे जाने के बाद आउटपुट वेव फॉर्म आए, हमारे पास precision rectifier ज़ीरो से ही हमें आउटपुट वेव फॉर्म शो कर देता है। और इस तरह हमारे पास जो 0.7 का लॉस हो रहा होता है हमारे पास सर्किट्स में, वो नहीं होता।
लेकिन जहाँ इसके ये फ़ायदा है हमें कि ये हमें ज़्यादा एक्यूरेट आउटपुट देता है, वहाँ पे इसकी कुछ लिमिटेशन भी है। इसकी लिमिटेशन क्या है कि for a typical operational amplifier with higher open loop gain the output saturates. If the input then becomes positive again, the op-amp has to get out of the saturated state before positive amplification can take place again. This change generates some ringing and takes some time, greatly reducing the frequency response of the circuit. इसका क्या मतलब हुआ कि जब आपका एक दफ़ा सर्किट जो है वो फॉरवर्ड बाइस हुआ, diode फॉरवर्ड बाइस हुआ, तो आपका जो आउटपुट है वो सैचुरेट हो जाएगा। आउटपुट सैचुरेट होने के बाद अब अगर वोल्टेज जो है वो नेगेटिव होगा तो जो आपका diode है वो ओपन सर्किट बिहेव करेगा। ओपन सर्किट बिहेव करने की वजह से आउटपुट आपको ज़ीरो मिलेगा। लेकिन क्योंकि आपका जो सिग्नल है वो पीरियोडिक सिग्नल है, ऑब्वियसली साइन वेव है, तो साइन वेव पीरियोडिक सिग्नल है, तो जब दोबारा से पॉजिटिव सिग्नल आएगा तो दोबारा से पॉजिटिव सिग्नल आने की वजह से जब दोबारा अगेन पॉजिटिव सिग्नल आएगा तो ये जो diode है ये दोबारा से फॉरवर्ड बाइस कंडीशन में चला जाएगा। जब ये दोबारा से फॉरवर्ड बाइस कंडीशन में जाएगा तो दोबारा से फॉरवर्ड बाइस कंडीशन में जाने से दोबारा से एम्पलीफिकेशन होगी और उस एम्पलीफिकेशन में आपके पास जो टाइम है वो ज़्यादा लगेगा। Obviously it takes some times, तो इस वजह से आपके पास जो है ये सारा फिनोमेना जो नेगेटिव से दोबारा पॉजिटिव में जाएगा और पॉजिटिव में जाने, नेगेटिव से दोबारा पॉजिटिव में जाने के बीच में जो टाइम है ये टाइम लगेगा और उस टाइम की वजह से आपका जो फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स है वो बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाता है। इसलिए इस सर्किट को फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स एनालिसिस में यूज़ नहीं किया जाता। इस सर्किट की ये लिमिटेशन है और इसके फ़ायदा क्या है? फ़ायदा हमारे पास ये है कि ये बहुत ज़्यादा एक्यूरेट आउटपुट देता है। ठीक है, जैसे अभी हमने प्रिसीजन हाफ वेव rectifier पढ़ा, इसी तरह हम दो diode यूज़ करके precision full wave rectifier भी बना सकते हैं। Precision full wave rectifier किस तरह से बनाया जाता है? एग्जैक्टली जैसे हमने प्रिसीजन हाफ वेव rectifier बनाया, हम वैसे ही precision full wave rectifier भी बना सकते हैं। फुल वेव rectifier हम कैसे बना सकते हैं कि हमारे पास पहले ये एक ओप एम्प था और एक ओप एम्प के हमने एक इन एक को इनपुट दी हुई थी और हमने एक diode यूज़ किया हुआ था और एक रेजिस्टर के अक्रॉस हम आउटपुट मेजर कर रहे थे। लेकिन अब हमने दो डायोड्स यूज़ कर रहे हैं और हमने एक ओप एम्प भी और यूज़ कर रहे हैं। तो जब आपके पास पॉजिटिव पीक आएगी तो आपका जो D1 है ये कंडक्ट करेगा और आउटपुट जो है वो D1 के से आपके पास आउटपुट पे आएगी और आपका आउटपुट जो है वो पॉजिटिव आपको इस तरह से मिल जाएगी।
और इस वक्त D2 जो है वो रिवर्स बायस कंडीशन में होगा। इसी तरह जब आपके पास नेगेटिव वैल्यू मतलब कि इनपुट आपका जो साइकिल है साइन वेव वो नेगेटिव होगा, तो नेगेटिव होने की वजह से आपका जो D1 है ये रिवर्स बायस कंडीशन में चला जाएगा और आपका जो D2 है वो फॉरवर्ड बायस कंडीशन में चला जाएगा। और फॉरवर्ड बायस कंडीशन में जब ये जाएगा तो आपके पास आउटपुट जो है वो अगेन आ जाएगी। तो इस तरह सिंपल एक ओप एम्प और एक diode यूज़ करते हुए हम simple half wave precision rectifier बना सकते हैं और इसी तरह दो ओप एम्प और दो diode यूज़ करते हुए हम precision full wave rectifier भी बना सकते हैं। जहाँ पे इसकी बहुत ज़्यादा एडवांटेजेस हैं, इस तरह हमने इसकी लिमिटेशन भी पढ़ ली है कि इसकी लिमिटेशंस क्या हैं और ये फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स में यूज़ नहीं किया जा सकता। अभी तक हमने precision हाफ वेव और फुल वेव rectifiers डिस्कस कर लिए हैं। अब हम ये डिस्कस करना चाहते हैं कि precision peak detector किस तरह से डिज़ाइन किया जाता है। तो चलिए precision peak detector बनाते हैं। Precision peak detector rectifier जो हमने अभी पहले सर्किट यूज़ किया था सुपर diode का, उसमें क्या था हमारे पास कि एक diode था और diode का जो आउट, जो ओप एम्प की आउटपुट टर्मिनल था वहाँ पे diode था और diode का जो कैथोड टर्मिनल था उसको हमने नेगेटिव फीडबैक इन्वर्टिंग इनपुट के साथ दे दिया था और जो इसका नॉन इन्वर्टिंग इनपुट था वहाँ पे हम अपनी इनपुट मतलब के साइन वेव अप्लाई कर रहे थे। अब हमने क्या किया है कि हम बजाय कि हम ये चाहें कि हमारा आउटपुट जो है वो बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट हो और फिर दोबारा ज़ीरो पे ख़त्म हो, हम ये नहीं चाहते हैं, हम बल्कि ये चाहते हैं कि हम कोई एक स्पेसिफिक पीक जो हमारे पास इनपुट की पीक है, इनपुट जो सिग्नल है उसकी अगर हम पीक डिटेक्ट करना चाहते हैं तो उस हमें वो किस तरह से डिज़ाइन कर सकते हैं। तो उसके लिए हमने ये वाला सर्किट अगेन वही वाला सर्किट यूज़ किया, लेकिन चेंजेस हमने क्या की, अगर आप इसको गौर से देखें तो ये ओप एम्प, diode और रेजिस्टर ये सब चीज़ें सेम हैं, लेकिन डिफरेंस सिर्फ क्या आया, डिफरेंस सिर्फ एक इस कैपेसिटर का डिफरेंस आया। इस कैपेसिटर के डिफरेंस की वजह से आउटपुट वेवफॉर्म किस तरह से पीक डिटेक्ट कर रही है वो अभी हमने सीखना है। तो सपोज करते हैं हम अगेन कि हमारे पास जो है पॉजिटिव जो इन्वर्टिंग नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल है वहाँ पे हमारे पास इनपुट सिग्नल है।
आउटपुट हमारे पास यहाँ पे diode फॉरवर्ड बाइस कब होगा, जब हमारे पास V1 जैसे ही V1 की वैल्यू ज़रा सी भी ज़्यादा होगी, मतलब 0.1 भी होगी, तो इस ओप एम्प के हाई गेन की वजह से जो आउटपुट है वो एम्पलीफाई हो जाएगी और एम्पलीफाई होने की वजह से जो diode है वो फॉरवर्ड बाइस हो जाएगा। ये चीज़ तो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। और जब इसकी V1 negative होगा तो नेगेटिव होने की वजह से आउटपुट जो है वो diode के एनोड पे नेगेटिव आएगा और नेगेटिव आने की वजह से जो diode है वो as an open circuit behave करेगा और ओपन सर्किट बिहेव करने की वजह से आउटपुट जो है वो ज़ीरो वोल्ट आएगा। ये सारी की सारी बातें तो हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन इसमें सिर्फ एक कैपेसिटर इंट्रोड्यूस कराने की बाद हम इस सर्किट को जो हमारे पास precision rectifier था, अब हम इसको precision peak detector भी कह सकते हैं। peak detector इसे क्यों कहा जाता है और ये किस तरह से काम करता है वो अभी हमने डिस्कस करना है। तो सपोज करते हैं कि हमारे पास जो इनपुट वोल्टेज है V1, हमने ज़ीरो से थोड़ी सी वैल्यू उसकी ज़्यादा की, जैसे ही वैल्यू ज़ीरो से ज़्यादा हुई 0.1 वोल्ट भी हुई होगी, तो 0.1 वोल्ट होने की वजह से ये हाई गेन होगा और हाई गेन की वजह से ये diode जो है ये फॉरवर्ड बायस हो जाएगा। जैसे ही diode फॉरवर्ड बायस होगा तो यहाँ से इसका सर्किट कंप्लीट हो जाएगा और ये जो आपके पास करंट फ्लो करेगा वो कैपेसिटर के अक्रॉस करंट फ्लो करना शुरू कर देगा। जैसे ही कैपेसिटर के अक्रॉस सर्किट कंप्लीट होगा तो कैपेसिटर जो है वो चार्ज होना शुरू हो जाएगा। कैपेसिटर चार्ज होगा कब तक, जब तक आपकी इनपुट की पीक नहीं आ जाती। जैसे ही इनपुट वोल्टेज की पीक आएगी, जैसे कि ये आप देख रहे हैं कि जैसे ही इनपुट वोल्टेज का पीक आएगा तो कैपेसिटर उस वक्त फुली चार्ज हो चुका होगा। जब कैपेसिटर फुली चार्ज हो चुका होगा तो कैपेसिटर भी इस वक्त वोल्टेज स्टोर कर ली होंगी कैपेसिटर ने। तो सपोज करते हैं कि हमारे पास जो इनपुट वोल्टेज था उसकी पीक जो है वो 5 वोल्ट है, तो जैसे ही diode फॉरवर्ड बायस होगा तो ये 5 वोल्ट शिफ्ट हो जाएंगे, मतलब कि यहाँ से कैपेसिटर चार्ज होगा, चार्ज होगा और चार्ज होते होते 5 वोल्ट तक पहुँच जाएगा। इस वक्त जब ये हम पीक पे पहुँच चुके होंगे तो हमारे पास कैपेसिटर पाँच फाइव वोल्ट पे चार्ज हो चुका है और इनपुट वोल्टेज भी 5 वोल्ट है। तो जब आपके पास जैसे ही वोल्टेज 5 वोल्ट, अब यहाँ से वोल्टेज जो है V1 जो है पीक 5 वोल्ट पे पहुँच चुका है और कैपेसिटर जो है वो 5 वोल्ट पे चार्ज हो चुका है। तो अब जो इनपुट वोल्टेज है वो डिक्रीज़ करेगा। इनपुट वोल्टेज जब डिक्रीज़ करेगा तो वो ऑब्वियसली 5 से, सपोज ये पीक 5 है तो ये ये वाली वैल्यू 4 होगी। तो जब इनपुट वोल्टेज 4 वोल्ट हो जाएगा और उस वक्त कैपेसिटर के अक्रॉस जो वोल्टेज होंगे वो 5 वोल्ट होंगे, तो एनोड के इस तरफ 4 वोल्ट होंगे और इस तरफ 5 वोल्ट होंगे। तो diode क्या करेगा, diode रिवर्स बाइस कंडीशन में चला जाएगा और उस वक्त जो आपका कैपेसिटर है वो इस रजिस्टर के अक्रॉस डिस्चार्ज होगा। ये देखें, ये आपका जो कैपेसिटर है ये डिस्चार्ज होगा। कैपेसिटर डिस्चार्ज होता रहेगा, तब तक डिस्चार्ज होगा जब तक कि इनपुट वोल्टेज अगेन से ज़्यादा नहीं हो जाता। सपोज कि हमारे पास यहाँ पे 4 वोल्ट थे, कैपेसिटर 5 वोल्ट पे चार्ज हो चुका था, तो यहाँ पे 5 वोल्ट हो गया और यहाँ पे 4 वोल्ट हो गया। तो जब एनोड का पोटेंशियल कैथोड से ज़्यादा होगा तो उस वक्त आपका जो diode है वो फॉरवर्ड बायस कंडीशन में जाएगा। लेकिन क्योंकि इस वक्त एनोड पे 4 वोल्ट जबकि कैथोड पे 5 वोल्ट पड़े हैं, तो diode जो है वो रिवर्स बायस कंडीशन में रहेगा। और अब diode इंतज़ार करेगा कि कब उसके एनोड पे वोल्टेज जो है वो एज़ कंपेयर टू कैथोड ज़्यादा हो जाए। तो जब आपके पास ये दोबारा से सारा का सारा सिग्नल ये रिपीट होगा, क्योंकि पीरियोडिक सिग्नल है, रिपीट होगा, रिपीट होते होते जब अगेन 5 वोल्ट आएगा, जब अगेन सपोज यहाँ पे 5 वोल्ट नहीं, यहाँ पे अगर 4 वोल्ट भी आते हैं तो उसी टाइम के अंदर यहाँ पे 4 वोल्ट आ जाएंगे। और यहाँ पे क्योंकि कैपेसिटर डिस्चार्ज भी हो रहा है, तो कैपेसिटर सपोज करते हैं कि डिस्चार्ज हो गया 3 वोल्ट तक, तो यहाँ पे 3 वोल्ट आ जाएंगे और यहाँ पे दोबारा से 4 वोल्ट आ जाएंगे, क्योंकि ये दोनों काम साइमल्टेनियसली हो रहे हैं। कैपेसिटर डिस्चार्ज भी हो रहा है और इनपुट जो आपके पास सिग्नल है वो ट्रेवल भी कर रहा है। क्योंकि इनपुट पीरियोडिक सिग्नल है तो वो रिपीट होके दोबारा से अपनी वैल्यू पे आएगा। तो सपोज करते हैं कि कैपेसिटर डिस्चार्ज होके 4 वोल्ट पे आ चुका है, कैपेसिटर डिस्चार्ज होके 4 वोल्ट पे आ चुका है और हमारा जो इनपुट वोल्टेज है वो अगेन से 5 वोल्ट हो गया है। तो जब ये यहाँ पे आपके कैथोड पे 4 वोल्ट और एनोड पे 5 वोल्ट होंगे तो ये diode दोबारा से फॉरवर्ड बायस हो जाएगा। दोबारा से फॉरवर्ड बायस होगा तो ये 1 वोल्ट के लिए और चार्ज होगा। जैसा ही 1 वोल्ट के लिए और चार्ज होगा तो ये जो कैपेसिटर है ये अगेन 5 वोल्ट पे चार्ज हो जाएगा। यहाँ पे अगेन 5 वोल्ट आ जाएंगे और यहाँ पे अगेन 5 वोल्ट आ जाएंगे। तो मतलब ये हुआ कि जो diode है उसके एनोड पे 5 वोल्ट आ जाएंगे और कैथोड पे भी 5 वोल्ट आ जाएंगे, तो पोटेंशियल डिफरेंस हो जाएगा 0। जब पोटेंशियल डिफरेंस 0 हो जाएगा तो diode अगेन जो है आपका रिवर्स बाइस्ड मतलब कि ओपन सर्किट कंडीशन में चला जाएगा। ओपन सर्किट कंडीशन में जैसे ही जाएगा तो कैपेसिटर आपका अगेन डिस्चार्ज होगा। कैपेसिटर आपका डिस्चार्ज होगा, अगेन 4 वोल्ट पे डिस्चार्ज होगा। सपोज करें कि अगेन 4 वोल्ट 1 वोल्ट डिस्चार्ज हो गया तो कैपेसिटर दोबारा से 4 वोल्ट पे पहुंच गया। जब कैपेसिटर दोबारा से 4 वोल्ट पे पहुंचेगा तो उस वक्त तक दोबारा से इनपुट सिग्नल 5 वोल्ट पे आ जाएगा। जब अगेन यहाँ पे एनोड पे 5 वोल्ट आएंगे और कैथोड पे 4 वोल्ट आएंगे तो ये जो आपका सर्किट है या जो कैपेसिटर है ये अगेन चार्ज होना शुरू हो जाएगा। ये अगेन 5 वोल्ट तक चार्ज होगा और इसी तरह से ये साइकिल रिपीट होता जाएगा, रिपीट होता जाएगा।
यहाँ पे जो एक इम्पोर्टेंट बात है precision peak detector में वो ये है कि आपका जो टाइम कांस्टेंट है tau is equal to R C, इस केस में जब आप precision peak detector बनाते हैं तो उस वक्त जो टाइम कांस्टेंट है वो हम बहुत ज़्यादा बड़ा रखते हैं। टाइम कांस्टेंट इतना ज़्यादा बड़ा रखने की क्या आ, हमारे पास टाइम कांस्टेंट इतना ज़्यादा बड़े रखने की क्या लॉजिक है, इसलिए हम इतना ज़्यादा टाइम कांस्टेंट रखते हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारा सर्किट जो है वो पीक्स डिटेक्ट करे। जब पीक्स डिटेक्ट करेगा तो हमारे पास बेसिकली हम ये नहीं चाहते कि हमारा जो आउटपुट है वो दोबारा से इस तरह से नीचे आ जाए, ठीक है। अगर यहाँ से जो आपका आउटपुट है वो नीचे चला जाएगा तो वो पीक डिटेक्ट नहीं कर सकेगा। इस वजह से हम जो कैपेसिटर का टाइम कांस्टेंट है वो बहुत ज़्यादा ज़्यादा रखते हैं। टाइम कांस्टेंट बहुत ज़्यादा ज़्यादा रखने से क्या मुराद है कि जब आप टाइम कांस्टेंट ज़्यादा रखेंगे तो आपका जो ज़्यादा टाइम में ये डिस्चार्ज होगा। मतलब हम अगर इसका टाइम कांस्टेंट ज़्यादा रख देंगे तो ज़्यादा टाइम स्पैन मिलेगा कैपेसिटर को डिस्चार्ज होने के लिए। अगर आप कैपेसिटर का टाइम स्पैन कम रख देंगे, मतलब कि जो उसका डिस्चार्जिंग टाइम है वो कम होगा, तो वो जल्दी से डिस्चार्ज हो जाएगा। लेकिन हम ये चाहते हैं कि हमारा जो कैपेसिटर है वो आराम से और स्लोली डिस्चार्ज हो। स्लोली डिस्चार्ज होने का मतलब ये है कि जब आपका कैपेसिटर यहाँ से जब ये डिस्चार्ज हो तो ये सारा टाइम वेट करेगा, इतने टाइम में तो हमारे पास दोबारा से पीक आ जाएगी। तो उस पीक तक दोबारा जब पीक आ जाएगी तो उस टाइम के अंदर अंदर हम क्या करते हैं कि उसका जो टाइम कांस्टेंट है वो ज़्यादा रखते हैं। टाइम कांस्टेंट ज़्यादा रखने से क्या होता है कि आपके पास जो आउटपुट है, जो आपके पास यहाँ पे आउटपुट आ रहा है, सपोज आपकी जो पीक है ये फाइव वोल्ट है, तो ये फाइव वोल्ट पे रिटेन रखता है वैल्यू को। बेसिकली पर्पस क्या है यहाँ पे टाइम कांस्टेंट ज़्यादा रखने का कि आउटपुट रिटेन रहे, जो आपके पास आउटपुट आ रही है वही आउटपुट आती रहे, आउटपुट जो है वो चेंज ना हो, उसमें फ्लक्चुएशंस ना आए। अगर आपके पास फ्लक्चुएशंस आएंगी, मतलब कि जैसे अभी हम ये सपोज कर सकते हैं कि ये हमारे पास जो फ्लक्चुएशंस आ रही हैं ये बहुत ज़्यादा कम है, जिसको हम निगलेक्ट भी कर सकते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि ये पॉइंट टू वोल्ट या थ्री वोल्ट या फोर वोल्ट का डिफरेंस है, तो इतना डिफरेंस तो हम बर्दाश्त कर सकते हैं कि हम कहते हैं कि हमारे पास ये peak detector है। लेकिन अगर सपोज़ आपने इस कैपेसिटर का टाइम कांस्टेंट बहुत ज़्यादा कम रख दिया है, तो जब आप इसका टाइम कांस्टेंट बहुत ज़्यादा कम रखेंगे तो ये कैपेसिटर जो है वो डिस्चार्ज हो जाएगा। कैपेसिटर डिस्चार्ज होने का मतलब ये है कि जब आपका कैपेसिटर जल्दी डिस्चार्ज हो जाएगा तो आपका जो पीक है वो मतलब कि अगर ये जल्दी डिस्चार्ज हो जाता तो ये इस तरह से यहाँ पे इसकी वैल्यू यहाँ पे आ जाती। तो जब जल्दी डिस्चार्ज होगा तो ये अपनी आउटपुट को रिटेन नहीं रख सकेगा। आउटपुट को रिटेन नहीं रख सकेगा तो हम जो पीक है वो डिटेक्ट नहीं कर सकते। बेसिकली हम चाहते ही यही हैं कि जो हमारा कैपेसिटर है वो अपनी वैल्यू को, आउटपुट वैल्यू को रिटेन रखे, इसलिए हम कैपेसिटर का टाइम कांस्टेंट बहुत ज़्यादा रखते हैं। तो एक दफ़ा हम इसको दोबारा से ओवरव्यू कर लेते हैं इसका, कि आपको पता लग जाए कि ये किस तरह से काम कर रहा है। हमारे पास क्या था कि हमारे पास जो पहला सर्किट था उसमें precision rectifier, उसमें हमने सिर्फ एक diode और एक रेजिस्टेंस लेते हुए और एक ऑप एम्प यूज़ करते हुए हमने आउटपुट जो है वो प्रिसीजनली रेक्टिफाई कर ली। लेकिन अब हम चाहते हैं कि हमारे पास जो पीक है हम उसको डिटेक्ट करना चाहते हैं, तो उसके लिए हमने सिर्फ एक कैपेसिटर इंट्रोड्यूस करवाया अपने सर्किट में, और उस कैपेसिटर को इंट्रोड्यूस कराने के बाद हमने देखा कि हमारे पास जो कैपेसिटर है उसका टाइम कांस्टेंट अगर हम ज़्यादा रख दें तो ज़्यादा रखने से हमारे पास वो जो आउटपुट है वो पीक जो है वो रिटेन रख रहा है और आउटपुट जो है वो डिटेक्ट हो रही है, उसकी पीक जो है वो डिटेक्ट हो रही है। तो इनपुट वोल्टेज ओवरव्यू हम कर रहे हैं थोड़ा सा एक मिनट के लिए कि हम इसको देख लें कि हमने क्या सीखा अभी तक। जब आपका इनपुट वोल्टेज वी इन जैसे ही ज़ीरो से थोड़ा सा भी ज़्यादा होगा, मतलब 0.1 वोल्ट भी होगा, तो 0.1 वोल्ट होने की वजह से जैसे ही 0.1 वोल्ट होगा तो आपका इस ऑपरेशनल एम्पलीफायर का ओपन लूप गेन ज़्यादा होता है। ज़्यादा होने की वजह से ये जो इनपुट वोल्टेज है ये एम्पलीफाई हो जाएगा और जो diode है इसके एनोड पे ज़्यादा वोल्टेज आ जाएगा। ज़्यादा वोल्टेज आएगा तो ये जो एन diode है ये फॉरवर्ड कंडीशन में चला जाएगा। फॉरवर्ड कंडीशन में जाने के बाद जैसे ही ये फॉरवर्ड कंडीशन में जाएगा तो कैपेसिटर जो है वो चार्ज होना स्टार्ट कर देगा। कैपेसिटर जैसे ही चार्ज होगा तो उसके बाद अब सपोज करते हैं कि ये कैपेसिटर जो है वो अपनी पीक तक चार्ज हो चुका है। जब ये कैपेसिटर पीक तक चार्ज हो गया तो यहाँ पे सपोज अगर 5 वोल्ट है इनपुट वोल्टेज तो यहाँ पे भी 5 वोल्ट आ गए और यहाँ पे भी 5 वोल्ट आ गए। तो जैसे ही 5 वोल्ट और 5 वोल्ट आएंगे तो पोटेंशियल डिफरेंस ज़ीरो हो जाएगा और diode जो है वो रिवर्स बायस कंडीशन में चला जाएगा। रिवर्स बायस कंडीशन में जाने के बाद कैपेसिटर जो है वो रेजिस्टेंस आर एल के अक्रॉस डिस्चार्ज होना शुरू हो जाएगा। डिस्चार्ज हम चाहते हैं कि हमारा जो कैपेसिटर है वो ज़्यादा डिस्चार्ज ना हो या जल्दी डिस्चार्ज ना हो, बल्कि वो ज़्यादा टाइम ले डिस्चार्ज में। ज़्यादा जितना टाइम लेगा तो उतनी ज़्यादा अपनी वैल्यू को रिटेन रख सकेगा।
तो उसके लिए जो हम टाइम कांस्टेंट है वो बेसिकली टेन टाइम्स रखते हैं टाइम कांस्टेंट, ठीक है। तो टाइम कांस्टेंट हमने ज़्यादा कर दिया तो कैपेसिटर डिस्चार्ज होते होते सपोज़ यहाँ पे फोर वोल्ट पे पहुँच चुका है। जैसे ही कैपेसिटर फोर वोल्ट पे पहुँचेगा तो इनपुट वोल्टेज अगेन फाइव वोल्ट हो जाएगा। एनोड पे फाइव वोल्ट, कैथोड पे फोर वोल्ट, पोटेंशियल डिफरेंस बन जाएगा। जैसे ही एनोड का पोटेंशियल डिफरेंस कैथोड से ज़्यादा होगा तो आउटपुट जो है आपका जो diode है वो अगेन फॉरवर्ड कंडीशन में चला जाएगा। फॉरवर्ड कंडीशन में जब जाएगा तो दोबारा से कैपेसिटर बजाय कि वो ज़्यादा डिस्चार्ज होता, फोर से भी नीचे डिस्चार्ज होता, वो फोर से अगेन चार्ज होना शुरू हो गया और वो दोबारा फाइव वोल्ट तक चार्ज होगा। इसी तरह ये साइकिल रिपीट होता रहेगा और रिपीट होते होते आपके पास एट दी एंड जो है रिजल्ट क्या निकलेगा कि आपका जो सर्किट है वो बेसिकली ज़्यादा एक्यूरेटली पीक डिटेक्ट कर सकेगा एज़ कंपेयर टू कि आप जो सिंपल peak detector एक कैपेसिटर और diode को यूज़ करते हुए आप जो peak detector बनाते हैं हम, वो उससे ज़्यादा ये प्रिसीजनली आपको पीक डिटेक्ट करके देगा। तो इस पूरी की पूरी वीडियो सेशन में हमने सीखा कि हम precision rectifier किस तरह से बना सकते हैं और precision peak detector किस तरह से बना सकते हैं।